नोएडा सेक्टर इकसठ का ये चमचमाता बोर्ड आधुनिकता को दिखाता है और साथ ही साथ बताता है कि उत्तर प्रदेश में किस तरह से विकास हुआ। लेकिन उससे पहले उस तरफ आप देखेंगे तो चमचमाती गाड़ियां दिखेंगी, लाइटें दिखेंगी, विकास दिखेगा। लेकिन विकास नाला पार करते ही किस तरह की डुबकी लगाता है वो भी आप दिखाएंगे। ये सड़क के पास नाला है, लंबा नाला है, लंबे नाले के इस तरफ भी एक दुनिया है। उस तरफ की दुनिया से अमूमन हर कोई वाकिफ है, हर आदमी वाकिफ होता है, लेकिन इस तरफ की दुनिया से लोग कितना वाकिफ हैं ये बताने के लिए आज हम जहां आए हैं परिचय में ही बता दिया कि जगह कौन सी है। नोएडा सेक्टर इकसठ, उसके बाजू वाला नाला, नाले के बाजू में लोग किस तरीके से रह रहे हैं, किस तरीके से जीवन यापन कर रहे हैं, ये उन सरकारों को, उन पार्टियों को समझाने, उनको दिखाने कि आखिर आपके वादों में और आपके दावों में कितना दम है। भारत में आज से दो दशक पहले यही रिक्शा था जो कि आधुनिकता को दिखाता था। यही रिक्शा था जब सड़कों पर चलता था तो बताता था कि देखिए भारत धीरे-धीरे अब डेवलप्ड हो रहा है। लेकिन भारत कितना डेवलप्ड हुआ, गाड़ियां चमचमाने लगी, विकास होने लगा, लेकिन नाला पार करते ही हम एक नए भारत में आते हैं। नया भारत जहां पर ठंड का जो तापमान है, ऐसे में जो बड़े नेता हैं, जो बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, वो मखमली रजाइयों में और गर्म तापमान वाले कमरों में खुद को रखते हैं। गाड़ियां भी होती हैं, वो भी तापमान अपना बढ़ा कर चलती हैं। लेकिन नोएडा जो कि विकसित है, नोएडा जहां पर भरपूर विकास हुआ है, झोली भर भर के यहां पर पैसा दिया गया, लेकिन नाले के पास और नाले के बाजू में एक और विकास दिखाते हैं। उस विकास को दिखाने के लिए आज मैं और हमारे काबिल कैमरामैन मान हम लोग आए हुए हैं। शुरुआत करेंगे। ये कुछ पांच झोपड़ियां हैं, आप सभी पर आएंगे, आप सभी से बातचीत करेंगे। ये झोपड़ियां हैं जहां पर ये लोग रह रहे हैं। अब आप सोच सकते हैं कि जो नेता होटलों में रहकर रैलियां करते हैं और रैलियों में बातें करते हैं और बातों में अपनी बताते हैं कि किस तरीके से इतना आवास बटा है, सवा लाख आवास बटा है, एक लाख आवास बटा है, दो लाख आवास बटा है, सोलह हजार करोड़ का पैकेज दे दिया गया है, दस हजार करोड़ का पैकेज दे दिया गया है, तो क्या गरीब की थाली में उस पैकेज का दो रुपया भी पहुंचा है? इसको समझना बहुत जरूरी है। साथ ही साथ उज्ज्वला योजना बताते हैं कि घर घर सिलेंडर पहुंचा है। सिलेंडर ये पहुंचा है, सामने देखिए ये है सिलेंडर, ये असली वास्तविकता को दिखाता है, ये सिलेंडर पहुंचा है। उज्ज्वला योजना घर घर सिलेंडर पहुंचा है, तो ये है वास्तविकता। इसके साथ ही साथ पीछे देखिएगा, योगी जी कहते हैं कि महिलाएं बहुत सुरक्षित हैं, महिलाएं सुरक्षित हैं, लेकिन ये नहीं बताते कि महिलाएं कितनी विकसित हैं, महिलाएं क्या कुछ कर रही हैं। साथ ही जब प्रियंका गांधी चुनाव मोड में आई हैं तो बता रही हैं कि लड़की हैं, लड़ सकती हैं, हर किसी को वोट हथियाना है, लेकिन क्या जमीन पर कुछ काम करना है, ये सोचना बहुत जरूरी है। आज मेरे साथ काफी महिलाएं मौजूद हैं जो यहीं पर रहती हैं, इनसे हम बातचीत करेंगे। सबसे पहले आप लोग कहाँ से हैं?
बदायूं से।
बदायूं से हैं, उत्तर प्रदेश के बदायूं से। कितने साल पहले यहाँ पर आए थे आप?
मैं तो हो गई कुल साल है। पंद्रह साल हो चुकी है।
पंद्रह सालों से यहाँ पर, अभी तक कोई स्थायी ठिकाना नहीं है।
नहीं, कुछ भी नहीं है।
सरकार तो बड़े वादे करती है, सरकार कहती है कि नहीं हर गरीब को आवास मिला है प्रधानमंत्री आवास योजना का, आपको पता है?
नहीं, कुछ नहीं मिला।
कोई आवास नहीं, कोई अधिकारी आया है आज?
नहीं, कोई नहीं आया है अब तक।
ठीक है, कितने, ठीक है, कोई नहीं आया। लेकिन चुनाव तो देखती होंगी ना आप, चुनाव है, चुनाव चल रहे हैं तो नेता बातें कर रहे हैं, उनको सुनती हैं आप?
वो तो सुनते हैं,
सुनती हैं आप, बस बातें सुनती हैं उनकी।
टीवी वीवी में सुनते हैं बातें तो।
कैसा लगता है उनकी बातें? वो तो अच्छी अच्छी बातें बताते हैं कि हर गरीब की थाली में खाना पहुंचा है, हर किसी के यहाँ सिलेंडर पहुंचा है, हैं, तो फिर कैसा लगता है? गुस्सा आता है उनकी बातों को सुनकर?
गुस्सा आता है तो गुस्सा क्या करेंगे, गुस्सा आके। हाँ देख लेंगे गुस्सा कर।
क्या कर सकता है गुस्सा करके बताओ।
कितने बच्चे हैं आपके?
पांच चार बच्चे हैं।
चार बच्चे हैं आपके, तो कैसे?
छह बच्चे हैं, दो लड़कियां शादी कर दी हमने।
तो शादी कर दी आपने, ठीक है। बाकी चार जो हैं अभी क्या कर रहे हैं?
लड़का है
चार लड़के हैं, क्या कर रहे हैं?
एक पढ़ाई कर, दो पढ़ाई करते हैं, दो सब्जी बेचते हैं।
तो बाकी जो दो हैं वो क्यों नहीं पढ़ाई कर रहे?
उन्होंने पढ़ा नहीं, एक पढ़ा नहीं, बड़े हो गए। एक
शादीशुदा हो गए, बड़े बड़े हो गए, ठीक है। तो अब आप भी यहीं रह रही हैं, कब तक रहेंगे यहाँ? तो कुछ मुझे नहीं लगता कि कल को अगर कोई सरकारी काम यहाँ पर होने लगा तो तो फिर टेंट पैक हो जाएगा आपका।
तो अब जब सरकारी काम आ जाएगा तो चले जाएंगे, क्या करें,
कैसे कैसे जिंदगी ऐसी बिता देंगे,
क्या करें फिर बताइए।
क्या करें बताइए। चलिए ठीक है, यहाँ छोटे छोटे बच्चे हैं, किसका बच्चा है ये? ये आपका बच्चा है, क्या नाम है इसका?
हेमंत।
ठीक है, क्या नाम है आपका? आप भी बताइए पूरा नाम, पूरा नाम बताओ।
हेमंत। हेमंत।
इतना पढ़ो बड़ा।
चलिए ठीक है, नहीं कोट पहन के घूम रहा है, बढ़िया, ठीक है। हेमंत, स्कूल जाते हो?
हाँ।
कौन सी कक्षा में हो आप?
कौन सी क्लास में बता दो?
यूकेजी।
यूकेजी में हो, तो क्या पढ़ाया जा रहा है? कुछ एक चीज बताओ, ए बी सी डी कुछ भी अभी तक पढ़ा है? का खा गा क्या?
हाँ।
कुछ सुनाओ, कुछ सुनाओ, कुछ भी।
A B C D. A B C D E F G H I J K L M N O Q R S T U V W X Y Z.
ठीक है, ये ए से लेकर जेड तक जो इस बच्चे ने सुनाया है वो एक और चीज बताता है कि आरक्षण की जरूरत दरअसल कहाँ है। जातीय बंधनों में आरक्षण को ना नापा जाए, बल्कि आर्थिक स्थिति को देखकर भी आरक्षण दिया जाना चाहिए। अगर इस बच्चे को, मैं सरकार से कहूंगा कि अगर इस बच्चे को आरक्षण देकर, रिजर्वेशन देकर, इसकी कुछ सहायता कर कर अगर इसको अच्छे स्कूल में दाखिला मिल सके तो ये भरपूर पढ़ाई करेगा। पढ़ाई करने का मन है?
हाँ।
पढ़ना चाहते हो ना आगे खूब?
हाँ, खूब पढ़ना चाहते।
तो ऐसे बच्चों को भी रिजर्वेशन की जरूरत है, ऐसे बच्चों को भी आरक्षण की जरूरत है। सामने तेल का, तेल की बोतल दिख रही है, सरसों की तेल की बोतल।
सरसों की तेल की बोतल दिख रही है, लेकिन ये मुझे महंगाई दिख रही है। सरसों की तेल की बोतल ले पा रहे हैं?
अब क्या करना नहीं
तेल डालने से पहले क्या हाथ नहीं कांपते कि महंगा है इतना, खत्म हो जाएगा? हाँ,
खाना तो पड़ेगा बेटा, खाना तो पड़ेगा, महंगा तो बहुत हुआ है, क्या करें, खाना तो पड़ेगा।
महंगा बहुत है।
हाँ।
ठीक है, तो ये आपका दरअसल ये आपका आशियाना है, यहाँ रहते हैं आप। कोई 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 हल्का सा मुझे दिखा सकता है कि कैसे, मतलब किसका है ये ये वाला घर मकान किसका है? ये आपका है। आइए इधर आइए आप। तो ये आपका जो है ये किचन है, ये चार डब्बे हैं जिसमें नमक मसाला चलता है, ठीक है। और ये भगोना है, ये बर्तन है, अरे मोटरसाइकिल भी है, खराब है, कौन चलाता था इसको? ठीक है ठीक है, तो गांव चले गए तो ये खड़ी कर गए, ठीक है। तो इसके अंदर ठंड वंड नहीं लगती क्या? हाँ, रजाई कंबल ओढ़ लेते हो। और नाला भी है बाजू में, नाला छोटे छोटे बच्चे हैं, बड़ा खतरा रहता है कि कहीं, हाँ सब जान गए खेल कूद के हैं।
बच्चे सब जानते हैं।
और ये खेती करके जो है आप अपना जीवन यापन कर रहे हैं। किसकी खेती है ये जरा बताइएगा। हाँ नहीं नहीं, कोई करता तो है ना इस पर, आप आप कर रही हैं, ठीक है।
हाँ हम करते हैं, बस इतना ही, इतना ही है, इतना ही।
क्या क्या उगाया है, क्या क्या उगाया है?
ये गोभी है, पालक है और मेथी थी है।
गोभी है, पालक है और मेथी है। इसको आप काट के और फिर बाजार में बेचते हैं।
हाँ, बाजार में बेचते हैं काट के, फिर हमारा गुजारा होता है बेटा।
और मान लो लॉकडाउन लगा था, मान लेना, बड़ा गंभीर सवाल है, लॉकडाउन दोबारा लग जाता है फिर?
यही करेंगे बेटा।
नहीं नहीं, बाजार में तो फिर बिकेगी नहीं ना सब्जी, कहाँ बेचोगे जाके? तो फिर बताओ कैसे?
खड़े हो जाते हैं, ऐसे ही खड़े हो जाते हैं कहीं भी।
लॉकडाउन में कहाँ थे?
यहीं थे।
यहीं थे, यहीं पर रहे। खाना पीना सब चलता रहा ठीक ठाक?
हाँ, ऐसा
आप बताइए, खाना पीना ठीक ठाक चलता रहा?
नहीं ऐसे गुजर ऐसे ही गुजर करनी पड़ती है। हाँ।
मारे खा गए थे
पुलिस वालों ने किसको मारा?
जब सब्जी बेची थी तो बहुत बहुत मारा।
पुलिस वालों ने खाना नहीं दिया आपको? पुलिस वाले तो कहते हैं हम राशन देते हैं गरीबों को,
राशन का एक भी बार राशन नहीं मिला है यहाँ तो, यहाँ नहीं आते राशन नहीं।
राशन कुछ नहीं। सरकारी सुविधाएं हैं, राशन है, मकान है, घर है, ये सब चीजें हैं, सिलेंडर है।
कह रहे पाँच रुपया, पाँच रुपया को भी राशन न दो किसी ने यहाँ पे।
अब योगी सरकार कह रही है कि अब तो राशन मार्च अप्रैल तक बटेगा, उसका राशन मिला ही नहीं।
हाँ भैया बांट रहा होगा यहाँ
वो कहते हैं ना कहीं भी कुछ हो, जब हमें नहीं मिला तो हमें क्या पता है, हमें तो कुछ नहीं मिला है अभी तक।
अच्छा ठीक है, एक बड़ी अच्छी बात बताइएगा, कोई आज तक नेता अधिकारी कोई भी आया आपकी सुध लेने?
हमारे यहाँ कोई नहीं आया है।
कोई नहीं आता। हटाने वाले आते हैं, हटाने वाले मतलब परेशानी वाले आ जाते हैं, परेशानी बढ़ाने वाले, सहायता वाले नहीं आते।
में जब बारिश हुई थी तो तोड़ गए, एक महीना हमें ऐसे ही रहे बच्चों का।
हम्म हम्म ये प्यारी सी बच्ची किसकी है?
हमारी है।
ये आपकी है?
हाँ।
क्या नाम है इसका? नाम बताओ अपना।
अनुष, अनुष्का बता लाली।
नाम बता दे। नहीं
डरपति है ये
अरे वहां प्रियंका गांधी कर रही है कि लड़की हो लड़ सकती हो, नाम बताओ अपना।
बताएगी, डरेगी।
बता दे अनुष्का बताइए लाली।
नाम बता दे बेटा।
चलो ठीक है, चलो ठीक है, अनुष्का नाम है, शर्मा रही है थोड़ा, ये नहीं शर्माता लड़का ये, हाँ ठीक है।
पता ना है।
और ये किनकी बेटी है? क्या नाम है इनका? किनकी? आपकी?
हमारी है।
क्या नाम है?
उससे पूछ ले, खुद बता देंगे।
नाम बताओ।
राधा।
राधा नाम है। अच्छा, राधा क्या करती है? राधा बिटिया क्या करती हो? पढ़ने जा रही हो? क्या पढ़ा है?
E B C D.
कौन से कौन से विद्यालय में पढ़ती हो?
नहीं अभी नहीं जानते
नर्सरी में पढ़ती है, ठीक है। तो ये जो है, इन तस्वीरों को देख के एक चीज समझिए कि जब वीरदास कॉमेडी करता है और बताता है कि मैं दो तरीके के भारत से आता हूं, तो उसको लेकर कंट्रोवर्सी होती है। लेकिन ये सच है कि भारत दो तरीके का ही है, भारत की दो तस्वीरें ही हैं। एक तस्वीर वो है जो नाला पार करके दिखती है, जहां पर आधुनिक गाड़ियां हैं, चमचमाते कपड़े पहने लोग दिखते हैं, पढ़े लिखे लोग दिखते हैं, धनवान लोग दिखते हैं, और साथ ही साथ दिखता है कि भारत विकास कर रहा है। लेकिन नाला पार करते ही एक नया भारत दिखता है, नया भारत।
तो पानी पीते हैं महीना महीना भर को तो पानी पीते हैं, कभी आ जाता है तो भर लेते हैं, नहीं आता तो वो भी नहीं भरते हैं।
पानी आ, कभी आया तो भर लिया, वरना
महीना महीना भर को पीते हैं पानी भी, आया तो तो भर लेते हैं, ना तो, तो कोई बात ही ना।
ठीक है। खाने और क्या कहाँ कहाँ भर के रखा?
देखो भर के रखा है पानी,
दिखाओ, दिखाओ जरा, किधर पे? ये ये सब पानी भर लेते हो आप एक ही बार में, और महीने महीने भर तक ऐसे ही रखा रहता है, इसी को पीते रहते हो।
क्या करें जब आता ही नहीं है तो पियेंगे कहाँ से, यही पीते हैं, फिर आए महीने भर के रख लेते हैं।
मान लो ना आया फिर,
तो ऐसे गुजारा करते हैं। कपड़े जब पानी आ जाता है तो धो लेते हैं, ना आता है तो नहीं धोते हैं।
मान लो अगर पानी ना आए, मान लो अगर लॉकडाउन लग जाए, तो फिर कैसे जिंदगी जिएंगे?
अब क्या करें ऐसी जी अच्छा और।
राम भरोसे चल रहा है सब, सब राम भरोसे काम चल रहा है। ठीक है, चलिए, तो ये तस्वीरें हैं, ये नोएडा का वो इलाका है जो बिल्कुल नोएडा के बीचों बीच, जहां पर हजारों लाखों युवा काम की तलाश में आते हैं, काम करते हैं। लेकिन ऐसे में ये परिवार यहाँ पर रहते हैं। प्रधानमंत्री जी आवास की बात करते हैं, वो बताते हैं कि इतने आवास बटे हैं, लेकिन दरअसल जमीन पर ये आवास नजर आते हैं। ये आवास असली तस्वीरें हैं, असली यूपी दिखाते हैं और असली भारत दिखाते हैं। और इसी के साथ ये भी बताते हैं कि आखिर क्या कुछ चल रहा है। ये सामने, ये बार बार मैं इस नाले का प्रयोग इसलिए कर रहा हूं, इस नाले को दिखाने की कोशिश इसलिए कर रहा हूं क्योंकि ये नाले के बिल्कुल छुआ हुआ, नाले से बिल्कुल लगा हुआ यहाँ पर ये झुग्गी झोपड़ियां जो हैं वो बनाई गई हैं। लेकिन झुग्गी झोपड़ियां अगर आज भी कायम हैं, बदस्तूर उनकी वो शक्ल और सूरत जो है वो अगर आज भी नजर आती है, तो विकास कहाँ हुआ है? विकास को समझने की जरूरत है। जो कहा गया था प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से कि विकास बहुत हुआ है, तो विकास किसके घर हुआ है ये समझना होगा, क्योंकि नेता चुनाव से पहले अगर तीन गाड़ियों से चलते थे तो आज छह गाड़ियों से चलते हैं। कलफ लगा कुर्ता पहनाते हैं और अपने नीचे डेजिग्नेशन लिखते हैं कि समाज सेवा है। अगर समाज सेवा करके करोड़ों रुपए कमाए जा सकते हैं, अगर समाज सेवा करके तीन से छह गाड़ियां करी जा सकती हैं, तो वो समाज सेवा ये लोग क्यों नहीं करते? ये बताइए, नेता मंत्री हैं बड़े बड़े, कोई काम धाम कर, नहीं करते। पूछो उनसे कि क्या करते हो तो कहते हैं समाज सेवा करते हैं, लेकिन गाड़ी छह रखते हैं, आदमी चार रखते हैं बंदूकधारी, और इस हाथ में पांच अंगूठी, इस हाथ में सोने की पांच अंगूठी और गले में चेन जिससे बकरी बांधी जाती है, उतनी मोटी सोने की चेन। तो जब वो समाज सेवा करके इतना पैसा कमा लेते हैं तो आप काहे नहीं करते वो वाली समाज सेवा?
अरे अब है ही ना तो कहाँ से पढ़े, पढ़े ना लिखे ना तो कहाँ से आवे हो।
पढ़े ना लिखे ना क्या जाने, क्या जाने, ऐसे अक्षर हम लोग नहीं जानते।
नहीं, समाज तो आप है, आपकी कोई सेवा करने आया नेता मंत्री?
कोई नहीं आया है आज तक। कहना रहा जुग्गी टूट टूट के दो महीना ऐसे पड़े रहे तो तोड़ने को तो आ गए, डालने के लिए तो दुनिया भर की बांसुरी सुना रहे।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्ते। तो ये तस्वीर बीचों बीच की है और ये सोचना जरूरी है कि किसी नेता को, किसी मंत्री को, किसी पत्रकार को आज तक ये तस्वीर क्यों नहीं दिखाई दी, आज तक क्यों नहीं उन्हें दिखा कि यहां पर बिल्कुल बीचों बीच जहां एक तरफ रोड है, नाला है और इधर ये झुग्गियां, इसमें लोग रह रहे हैं, ठंड का वक्त है और ऐसे में यहाँ किस तरीके से लोगों का जो जीवन है किस कदर है। हम रोड के उस तरफ थे, वो सामने जहां से हम निकल रहे थे वहां सामने हमने जब देखा कि यहाँ पर कुछ लोग रह रहे हैं, हमने उसी पार से इनसे पूछा कि हम उस तरफ कैसे आए, तो बताया गया कि आगे जाइएगा, वो पेट्रोल पंप जो दिख रहा है उसके बाजू से एक पतली सी गली है, उस पर चढ़कर आइएगा, जब वहां से आएंगे तब इनके पास तक आएंगे। तो ये वो भी सच्चाई है जब नेता कहते हैं कि सड़क, हर जगह सड़क बनवाई गई है, नेता कहते हैं कि सड़कों से हर किसी को जोड़ दिया गया है, तो ये उस सड़क की सच्चाई दिखाता है कि दरअसल किस लिहाज से जोड़ा गया है। पतला सा नाले के ऊपर बना एक छोटा सा डंडा, उसको अगर बता देते हैं सड़क, तो ये नेताओं को भी दिखना चाहिए। साथ ही साथ शिक्षा का क्या दस्तूर है वो भी आप देखिए। छोटा सा बच्चा गरीबी के हालात में एबीसीडी सुना रहा था, अगर नेता उसको सुन रहे हैं तो ये समझ लीजिए कि आरक्षण की जरूरत दरअसल कहाँ है। अगर ये लड़का कल को पढ़ाई छोड़ देता है और इसके अंदर कुछ कर गुजरने की ताकत थी, क्षमता थी, तो इसके लिए सत्ता जिम्मेदार है, इसके लिए सरकार जिम्मेदार है, इसके लिए नेता जिम्मेदार हैं। और इसके साथ ही आखिरी बात कहना चाहूंगा कि ये तस्वीरें कभी भी किसी प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बनती। ये तस्वीरें ना ही एजेंडे में होती हैं, ना ही मैनिफेस्टो में होती हैं, ना ही सरकार इनको कभी खुलकर बताती है। लेकिन एक चीज हमेशा समझने की जरूरत है कि इनको भी न्याय चाहिए, इनको भी विकास चाहिए। सरकार वोटों की खातिर बड़ी-बड़ी बातें करती है, लेकिन वोट ये भी देते हैं, ये भी भारत के नागरिक हैं। इनके साथ न्याय कब होगा? प्रियंका गांधी कह रही हैं कि लड़की है, लड़ सकती है, वो छोटी सी बच्ची मुंह से बोल नहीं पा रही, गरीबी की बीमारी में वो अपना जीवन जी रही है और ये गरीबी रूपी वायरस आज से नहीं, उन्नीस सौ सैंतालीस से जब से देश आजाद हुआ इससे लड़ रहे हैं। लेकिन किस मुंह से आज नेता चैलेंजिंग पोजीशन में कह देते हैं कि गरीबी खत्म हो गई। ये सच्चाई आज Aawaz के प्रोग्राम में। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, शुक्रिया।